दोस्तों, आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 1991 में रिलीज़ हुई एक्शन ड्रामा मूवी izzat का, जिसकी लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं jackie shroff, sangeeta bijlani, गुलशन ग्रोवर, सदाशिव अमरापुरकर, परेश रावल, शक्ति कपूर, रज़ा मुराद, अमजद खान, इशरत अली, डैन धनुआ, राकेश बेदी, बीना बनर्जी और गोगा कपूर। इसके अलावा इस फिल्म की कहानी लिखी है इकबाल दुरानी ने और इस फिल्म को डायरेक्ट किया अशोक गायकवाड़ ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं सलीम अख्तर। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो ये कहानी है हवलदार रामचंद्र यानी गोगा कपूर के बेटे सिद्धांत की, जो गांव वालों और ठाकुर यानी सदाशिव अमरापुरकर को गलत साबित करके हवलदार का बेटा होने के बावजूद एक पुलिस इंस्पेक्टर बनता है और इस किरदार को jackie shroff निभाते नजर आएंगे। इंस्पेक्टर सिद्धांत एक जांबाज पुलिस वाला है जो अपने फ़र्ज़ को बाखूबी पूरा कर रहा है और सिद्धांत ठाकुर की बेटी सूर्या यानी sangeeta bijlani को चाहता है और वो भी उसे चाहती है। मगर कहानी अपना असल रुख तब लेती है जब सिद्धांत की छोटी बहन अनु को एक रात ठाकुर का बेटा गणपत यानी गुलशन ग्रोवर जान से मार देता है और फिर सिद्धांत उसकी जान का प्यासा हो जाता है। मगर करप्ट पुलिस ऑफिसर जगतपल यानी इशरत अली सिद्धांत को रोकने के लिए उसकी टांग पे गोली मार देता है। अब इसके आगे फिल्म की कहानी काफ़ी फास्ट पेस अंदाज में आगे बढ़ती है, जहां ठाकुर अपने ताल्लुकात का इस्तेमाल करते हुए सिद्धांत को रास्ते से हटाने का प्लान बनाता है। अब इसके आगे फिल्म की कहानी क्या रहती है इसका पता आप फिल्म देखकर लगा सकते हैं। अब बात करें इस फिल्म की डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले के बारे में तो अशोक गायकवाड़ की डायरेक्शन इस बार भी इम्प्रेसिव रही, जहां अननेसेसरी सीन्स का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया गया और स्टोरी को खूबसूरती से सिंपल स्टाइल में प्रेजेंट किया, जिसकी वजह से ये फिल्म एक सेटिस्फाइंग एक्सपीरियंस देने में बाखूबी कामयाब होती है। और फिल्म का स्क्रीन प्ले भी बहुत बढ़िया है, जहां फिल्म का फर्स्ट हाफ ऑडियंस को करेक्टर बिल्डअप के समय भी टोटली होल्ड करके रखता है और फिल्म का सेकंड हाफ भी ऑडियंस को भरपूर एंटरटेन करता है और ऑडियंस कहानी के साथ टोटली कनेक्ट रहती है। इसके अलावा फिल्म का एक और बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है इस फिल्म के डायलॉग्स, और डायलॉग्स राइटिंग के हवाले से ये फिल्म काफ़ी शानदार नज़र आती है, जहां काफ़ी इम्पैक्टफुल डायलॉग्स लिखे गए हैं जो हमें सीटी मार एक्सपीरियंस देते हैं और साथ ही साथ हमें दमदार डायलॉग्स भी सुनने को मिलते हैं। और फिल्म के एक्शन सीक्वेंसेस और लोकेशंस भी बहुत बढ़िया हैं। इसके अलावा म्यूज़िक की बात करें तो फिल्म का म्यूज़िक एवरेज है, जो बहुत अच्छा तो नहीं मगर एक डिसेंट एक्सपीरियंस देता है। अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो jackie shroff ने हमेशा की तरह अपनी काबिलियत के दम पे अपने इस किरदार को भी काफ़ी इम्पैक्टफुल बनाया। उनकी डायलॉग डिलीवरी और एक्शन सीक्वेंसेस वाकई में काबिल तारीफ़ हैं। और गोगा कपूर ने भी एक अच्छा कैरेक्टर रोल प्ले किया और उन्होंने अपने इस किरदार के साथ बाखूबी इंसाफ किया।
इसके अलावा sangeeta bijlani इस बार भी काफ़ी खूबसूरत नज़र आई और उन्होंने भी ठीक ठाक काम किया। और फिल्म के विलन सदाशिव अमरापुरकर और गुलशन ग्रोवर के साथ साथ फिल्म की बाकी कास्ट ने भी आउटस्टैंडिंग एक्टिंग परफॉर्मेंस दी और अपने अपने रोल्स को बेहद शानदार तरीके से निभाया। ओवरऑल देखा जाए तो izzat एक प्रॉपर एक्शन एंटरटेनर है, जिसमें आपको अच्छी कहानी के साथ साथ कमाल की एक्टिंग परफॉर्मेंसेस भी देखने को मिलती हैं। और इस मूवी को jackie shroff के कैरियर की one of the finest action movie कहना भी गलत नहीं होगा। और सिर्फ यही नहीं, ये मूवी अपने स्ट्रॉन्ग स्क्रीन प्ले और इम्प्रेसिव डायरेक्शन की बदौलत एक ठीक ठाक रिपीट वैल्यू भी रखती है। तो दोस्तों, izzat मूवी मैं आप सबको रेकमेंड करूंगा, आप सब भी इस शानदार मूवी को ज़रूर देखिएगा।